पीके तुझे क्या लगता है तु ऐसे कुट्टा बनके इस्कूल आएगा तु मुझे पता नहीं चलेगा अरे सर आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं कुट्टा बनके आ रहा हूं फिर ऐसे आने का क्या मतलब है क्या कुट्टा बनके आने का और सुवर बनके जाने का वर्ना क्यों देख इसे पता है आप सुवर बनाके बारोगे यही ना सुवर बना के नहीं कुट्टा बनाके मारूंगा कुट्टा अबे क्या बोल अबे बखरी के बच्चे अबे तेरी तो ना लायक कहीं का कुमेड़ी कर रहा मेरे साथ अरे क्रोधी इंसान मारे क्यों मैं तो यह कह रहा था कि मैं समझ गया में डग के सकल के तो सीधा ऐसे बोलना चाहिए ना खाम खापिट गया चल बैट तो दोस्तों आप सभी लोग देख रहे होंगे लेकिन आपियल देखने के साथ साल लूड़ो थिरिश्टी फाई पर आप रजिस्टेशन करते वक्त लूड़ो थिरिश्टी फाई पर थिरिश्टी फाई रूपीज मिलेंगे वो भी बिल्कुल मुप यहां पर आपको वन टूवन कस्टमर केर सर्विस आपके लिए 24-7 आवलिबल है आप आराम से अपने किसी भी प्रोब्लम का सल्यूशन ले सकते हैं यहां पर दस मिलियन से जादे यूजर आलरेड़ी लूड़ो 365 पर खेल रहे हैं और रोज कोई न कोई अमेजिंग प्राइज जीत रहे हैं और हां यहां पर किर्केट के साथ साथ 200 से जादे और भी गयम अवलिबल है जहां पर आप कुछ आसान सवालों का जवाब के अमेजिक प्राइज जी सकते हैं लूड़ो 365 जो है बहुत सारे बोलीबुट के सेलिवरेटी जैसे नवाजुद्दीन सिद्धी सुनिल सेठी काजर अगरवाल और नेहा सरमा जैसे बोलीबुट के बड़े-बड़े सेलिवरेटी लोगों ने पर्मोट किया है और हो इसक इंका फीस क्यों नहीं लेके आया अब है कल तुझे बोला थाना फीस लेके आना अरे अत्यातर उथा राद मेरी दादी बिमार है अहां थर अच्छा ठीक चल कोई बात रहें यह वैडिया अब देखा कहें थे थर को व्यकूब बना दिया और कालिया तेरा भी तो फीस बाक है किहार करीं का जिए तेरा दादा बिमार हो जाता कहीं उस्की दादी बिमार हो जाती है यह क्या लगाके नियुकतर अरे सारब बिमार हो गए तो कहा करें अरे कालिया तो यार कभी बताया नहीं तेरे दादाजी भी है अबे ओ सो ग्राम तेरी दादी पांच साल पहले मर चुकी है ना फिर जिंदक ऐसे हो गई बैं क्या इसका मतलब लग जोड बोल लाएं हां तेरी तो सुगरो फिस लाओ फिस फिस बिना लेके आए ना तो नलाय को स्कूल के बाहर उल्टा लटकाऊंगा अरे सर छोड़ ये कर लेके आएंगे हां थर्तल लेते हैं इंदे जोड बोलते हैं नलाय और बेटा पीके सर मेरा तो जमा है ना क्या उस दिन मुबाल में दिखाया था अबे अरे हां हां वेटा तेरा जमा है लेकिन तू फिर भी खड़ा हो अरे जो सर अब मैंने बोला ना खड़ा हो खड़ा हो चल तू मुझे यह बता भैस पूछ क्यों हिलाती है अरे सर साथ हो इसलिए हिला रही होगी क्योंकि पूछ में इतनी ताकत नहीं होती है ना कि भैस को हिला सके पूजा तू खड़ी हो चल तू यह बता मान ले पांच किलो आलू है और पांच किलो रूही तो उनमें से कौन भारी होगा अरे वहां सर आज मज़े आएगा मात बल लई थी ना कि नहीं मार खाती हूं आज पिटेगी पक्ता है ठीके अरे बताएगी कि पूरा दिल लेगी सर आलू आलू चल एक बार और सोच ले अरे सर इसमें सोच ना क्या है रूही से आलू भारी होता है अरे तुम लोग भी उत्तर गलत देने लगी जब पांच किलो आलू है और पांच किलो रूही उनमें सभारी कौन हो गया दोनों बराबर होगे ना चल बाट पूजा मार खा गई ना ठीके चुप होता है कि बनाओ सूवर चल तू खड़ी हो चल तू मुझे यह बता वह कौन से सबजी है जिसका नाम किसी सहर के नाम पर है सेर भिंडी वह भिंडी नहीं भिंडी बजा रहा है इसका जवाब है सिमला अरे सारो सिमला नहीं सिमला मीर चाह है तेरी तो तू बहुत बगबग कर रहा है तू अपने आपको क्या समझता अबे तू बहुत बड़ा ग्यानी है तू बहुत बड़ा ग्याता है नालाइक कहीं का चल तू मुझे यह बता वह कौन सी चीज है जो इंसान किसी की ले तो सकता है लेकिन उसे वापस नहीं दे सकता सेर वाण अबे क्या बोलो तेरी तो क्या बोलो वे क्या बोलो अरे सर छोड़ोगी तू बताऊंगा न सेर वो पैसा है अरे हाँ सार इदर सुनो पीके हमसे एक साल पहले सो उरुपिय लिया था अभी तक वापस नहीं दे पाया तब बेटा तू भी खड़ा हो जा तू भी सी केगाओं का है न तुम दोने एक ही यूनिट हो न ख़़ा हो अरे सर हमें काय खड़ा करवा रहे हैं हम कुछ गलत बोल दिये हैं कहाँ खड़ा हो खड़ा हो बताता हूँ बेटा उसका सही उत्तर है जान जो मैं आज तुम दोनों कलूंगा तेरी तो पुम पुम दोनों कलूंगा